Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 9th के बीहाइव बुक से rain on the roof poem पढ़ेंगे जो कि कोट्स किनी द्वारा लिखा है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इस पोएम का सेंट्रल आइडिया देखेंगे, जिसमें यह प्रदर्शित किया जाता है कि जो ये बारिश है, रेन, वो कवि के लिए बहुत खुशियां लाती हैं, मैक्सिमम हैप्पीनेस। जब वो अपने ड्रीम में डूबा होता है, अपने स्वप्न में डूबा होता है, तो उसके मन के अंदर बहुत सारे आनंद के क्षण घूम रहे होते हैं। उसे बारिश की वो बूंदें जो कि छत के छप्पर पे गिर रही होती हैं और पैटरिंग साउंड ला रही होती हैं, टप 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 की, वो चीज सुनना उनको बहुत ज्यादा पसंद होता है। हम लोग इस पोएम में ये भी देखेंगे कि कितना कनेक्टेड वो उस ड्रॉपलेट्स ऑफ रेन से हो रहे हैं जो कि उनके घर के छप्पर पे गिर रहा है। आगे हम लोग इस पोएम का थीम देखेंगे। ये जो कविता है rain on the roof, इसमें प्राकृतिक वर्षा का जो स्वास्थ्यवर्धक क्षमता है ना, उस चीज को पोएट ने प्रदर्शित किया है। और खास तौर से तब जब हम अपने कॉटेज में होते हैं और कॉटेज के साथ साथ हम बेड पे होते हैं, जब बारिश होती है तो बड़ा अच्छा लगता है, अच्छा अच्छा खाने का मन करता है, मन करता है कि अपने बेड में ही पड़े रहें। और जब हम बेड पे रहते हैं तो वो जो टप टप की आवाज सुनाई देती है बारिश की, जो हमारे घर के छत पे गिरता है, वो आवाज एक अलग तरीके का खुशी प्रदान करता है और हम उसे एंजॉय करते हैं। जो इस कविता का पहला स्टैंजा है वो बताता है कि जो कवि हैं वो पैटरिंग साउंड बहुत ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि वो जो रात रहता है वो रेनी रहता है, मतलब कि रात में बारिश हो रही होती है और उनके छप्पर पे वो आवाज सुनाई दे रहा होता है, जो चीज उनको बहुत प्लीजेंट लगता है, वो बहुत इंजॉय करते हैं वो पैटरिंग साउंड। लेकिन सेकंड स्टैंजा में ये भी हम देखेंगे कि वो किस तरीके से बारिश की वजह से बहुत सारे चीज को वो ड्रीम करने लगते हैं, वो अलग-अलग चीजों को अलग-अलग चीज से कंपेयर करना स्टार्ट कर देते हैं। और फाइनली इस कविता में उनको बहुत सारी चीजें याद आती है कि जब उनकी माँ उनके साथ हुआ करती थी तो किस तरीके से उसको जो ये पैटरिंग साउंड है, जैसे थपथपाहट की आवाज आ रही है, वैसे इसे भी थपकिया देके, बहुत प्यार दुलार देके उसको सुलाया करती थी, उसे लोरियां सुनाया करती थी। उसको ऐसा प्रतीत होने लगा है कि शायद उसकी माँ उस बारिश की आवाज के माध्यम से उसके पास आ गई है, और ये सोच के वो अपने उस तकिए को पकड़ के सो जाता है। और फाइनली यहाँ पे आपका ये पोएम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.